Hello everyone, welcome to this class and welcome to Apnasapnajrf. आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं Entner-Doudoroff pathway of carbohydrate metabolism. तो चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं और देखते हैं ये पाथवे क्या होता है, कहाँ होता है और कैसे होता है। सो बेसिकली ये हमारे बायोकेमिस्ट्री का फोर्टी वन वीडियो है और Carbohydrates metabolism को लेकर के ये हमारा सेवेंथ वीडियो या क्लास है। सो, क्लास को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देती हूँ कि अभी हम C S I R NET, C S I R NET life science में बायोकेमिस्ट्री पढ़ रहे हैं जो कि यूनिट नंबर वन है, और बायोकेमिस्ट्री में हम पढ़ रहे हैं मेटाबॉलिज्म। और मेटाबॉलिज्म भी हमें कार्बोहाइड्रेट का पढ़ना है, लिपिड्स का पढ़ना है, अमीनो एसिड्स का पढ़ना है, न्यूक्लियोटाइड का पढ़ना है। फिलहाल हम पढ़ रहे हैं कार्बोहाइड्रेट का मेटाबॉलिज्म, और कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म में भी हमें ये सारी रिएक्शंस पढ़नी होती हैं, ये सारे पाथवे, ये सारी साइकिल्स जो हैं कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म में ही आता है। तो अभी तक हमने ग्लाइकोजन का सिंथेसिस कैसे होता है ये हम पढ़ चुके हैं, ग्लाइकोजन का ब्रेकडाउन कैसे होता है ये हमने पढ़ लिया है, ग्लूकोनियोजेनेसिस क्या होता है, कैसे होता है ये हमने पढ़ लिया है, पेंटोज फॉस्फेट पाथवे क्या है ये हमने पढ़ लिया है, और ग्लाइकोलिसिस जो रेस्पिरेशन वाला पार्ट है वहाँ हमने पढ़ लिया है, फोटोसिंथेसिस को हम प्लांट फिजियो के अंदर पढ़ेंगे। तो यानी कि Carbohydrates metabolism ये सारे पाथवे हम पढ़ चुके हैं, केवल छोड़ करके एक को जिसका नाम है Entner-Doudoroff Pathway, जिसको हम आज पढ़ने वाले हैं। ये पाथवे कंप्लीट होने के बाद हमारा कार्बोहाइड्रेट का मेटाबॉलिज्म कंप्लीट हो जाएगा और फिर हम स्टार्ट करेंगे अमीनो एसिड का मेटाबॉलिज्म। ठीक है, चलिए तो देखते हैं फिर Entner-Doudoroff Pathway, जिसको हम शॉर्ट में ईडी पाथवे भी बोलते हैं, ये क्या होता है, ये ईडी पाथवे भी है। तो देखिएगा, Entner-Doudoroff Pathway यानी कि ईडी पाथवे एक मेटाबॉलिक पाथवे है और इस पाथवे में ग्लूकोज is the substrate और बहुत सारे रिएक्शन के बाद जाकर के हमें पायरुवेट मिलता है। यानी अगर इस रिएक्शन का एक ओवरव्यू मैं आपको दूं तो यहाँ पर हम वन मोल ऑफ ग्लूकोज इस्तेमाल करते हैं और हमें फाइनली मिलते हैं टू मोल ऑफ पायरुवेट। और यहाँ पर ग्लूकोज का होता है ऑक्सीडेशन, यानी बहुत सारे रिएक्शन है बट उसमें ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन होता है। अब आप कहेंगे कि ये सेम रिएक्शन, ये सेम सबस्ट्रेट, ये सेम रिएक्शन और ये सेम प्रोडक्ट तो हमने ग्लाइकोलिसिस में भी पढ़ा है, तो फिर इसमें क्या डिफरेंस है? आगे हम सब देखेंगे कि इस पाथवे में और ग्लाइकोलिसिस में क्या डिफरेंस है। हालांकि सबस्ट्रेट और जो प्रोडक्ट हमें मिल रहे हैं वो लगभग सेम है, सारे सेम नहीं है, लगभग सेम है, क्योंकि यहाँ पर हमें पायरुवेट के साथ साथ में वन मोल ऑफ NADH भी मिलता है and one mole of NADPH NADPH मिलता है एंड वन एटीपी मिलती है। तो ये सारी चीज़ें हमें मिलती हैं जब हम ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन करते हैं in ED pathway. So basically हम ऐसा बोल सकते हैं कि ED pathway is the combination of some steps of glycolysis and some step of pentose phosphate pathway. ये दोनों पाथवे हम पढ़ चुके हैं और मैं उम्मीद करती हूँ आपने पढ़ लिया होगा। अगर आपने पढ़ा है तो आप देखेंगे आगे जा करके कि ईडी पाथवे में कुछ स्टेप्स तो ले लिए गए हैं ग्लाइकोलिसिस के और कुछ स्टेप्स ले लिए गए हैं pentose phosphate pathway के, और प्रोडक्ट भी हमें कुछ ऐसे मिलते हैं, कुछ ग्लाइकोलिसिस के और कुछ पीपी पाथवे के। जैसे देखो पायरुवेट मिला है और एनएडीएच मिला है और एटीपी मिले हैं। ये तीनों प्रोडक्ट हम पढ़ते हैं ग्लाइकोलिसिस में, जो कि ईडी पाथवे में भी मिल रहे हैं, और एनएडीपीएच प्रोडक्ट है pentose phosphate pathway का, जो हमें इसी पाथवे में मिल रहा है। यानी कि एक तरीके से हम बोल सकते हैं कि ईडी पाथवे में क्या किया, कुछ अलग सी चीज़ें नहीं है, हालांकि दो स्टेप हैं जो नए हैं बिल्कुल, जो कि ना तो इसमें है ना इसमें है, बट आप मोस्ट ऑफ स्टेप्स देखेंगे तो इन्हीं दोनों पाथवे से हैं। तो क्या किया गया कि कुछ चीज़ें ग्लाइकोलिसिस से उठा ली गई, कुछ चीज़ें pentose phosphate pathway से उठा ली गई और दो चीज़ें खुद से नई मिक्स कर दी गई और बन गया ईडी पाथवे। जो प्रोडक्ट हमें मिल रहे हैं दोनों पाथवे के प्रोडक्ट हमें यहाँ मिले हैं। तो ऐसा अब कौन है जिसने ये सब किया है? अब ऐसा यहाँ पर एक ही डोमेन के अंदर आता है। तो अब बारी आती है कि इतना जो चतुराई का काम है ये किया किसने है, तो ये किया है प्रोकैरियोट्स ने। ठीक है, प्रोकैरियोट्स क्या होते हैं? प्रोकैरियोट्स में आते हैं जितने भी टाइप के हम बैक्टीरिया पढ़ते हैं, जैसे कि you bacteria है, जैसे कि आर्की बैक्टीरिया, जैसे कि माइकोप्लाज्मा है। ये तीन कैटेगरी हम प्रोकैरियोट में रखते हैं और प्रोकैरियोट में ही ये पाथवे मिलता है, ओनली इन प्रोकैरियोट्स। और मोस्टली अगर देखा जाए तो मिलता है जो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है उनमें मिलता है मोस्टली, बट कुछ ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया भी हैं जिनके अंदर ये पाथवे देखने को मिलता है और कुछ आर्की बैक्टीरिया भी हैं जिनके अंदर ये पाथवे देखने को मिलता है। यानी प्रोकैरियोट्स में मिलता है you bacteria में भी, जिसमें ग्राम पॉजिटिव ग्राम नेगेटिव आएंगे, और आर्की बैक्टीरिया भी, और जो यहाँ पर ग्राम पॉजिटिव और नेगेटिव है दोनों में ही देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, इसके बाद जो फर्स्ट रिपोर्ट हुआ था, सबसे पहले कहाँ देखने को मिला था ये ईडी पाथवे, सबसे पहले बैक्टीरिया सूडोमोनाज सैकेरोफाइला के अंदर ये पाथवे डिस्कवर किया गया था। डिस्कवर किसने किया था? ये जो नाम है उन्हीं साइंटिस्ट ने अपने नाम से ही इस पाथवे का नाम रख दिया गया है, यानी एंटेनर और डूडोरोफ, इन दोनों साइंटिस्ट ने मिलकर के फर्स्ट टाइम इसको डिस्कवर किया था ईडी पाथवे को। ठीक है, अच्छा, अब इसकी इम्पोर्टेंस क्या है, ऐसा क्यों किया बैक्टीरिया ने कि कुछ चीज़ें वहाँ से ली हैं, कुछ चीज़ें वहाँ से ली हैं। अब इसके कई सारे फ़ायदे हो सकते हैं, जैसे कि सबसे पहले ये है कि एक ही पाथवे में दो पाथवे का काम हो रहा है, तो ये तो फ़ायदा है ना कि दो पाथवे अलग से रन करने पड़ेंगे, ग्लाइकोलिसिस अलग से रन करो और जो पेंटोज फॉस्फेट पाथवे है उसको अलग से रन करो। बैक्टीरिया ने क्या किया, अपना समय बचाया, अपने रिसोर्सेज बचाए और दोनों पाथवे को मिक्स करके एक पाथवे बना दिया और दोनों प्रोडक्ट्स को एक्वायर कर लिया। तो सबसे फर्स्ट बेनिफिट तो हमें ये देखने को मिलेगा कि दोनों पाथवे का काम एक ही पाथवे में हो गया है। This is called ED pathway. अच्छा, कुछ बैक्टीरिया की मजबूरी भी हो जाती है ईडी पाथवे को रन करना। ऐसा इसलिए क्योंकि वो ग्लाइकोलिसिस नहीं कर सकते। हमें पता है ग्लाइकोलिसिस करने के लिए एक एंजाइम है जिसका नाम है फोस्फोफ्रक्टोकाइनेज। फोस्फोफ्रक्टोकाइनेज एक बहुत ही ज़रूरी एंजाइम है ग्लाइकोलिसिस के लिए। लेकिन देखा गया है कि कुछ बैक्टीरिया जैसे कि सूडोमोनास है, उनके अंदर ये एंजाइम होता ही नहीं है। तो अब अग-, अब अगर उनके पास ये एंजाइम नहीं है तो वो ग्लाइकोलिसिस नहीं कर पाएंगे। ग्लाइकोलिसिस नहीं करेंगे तो उन्हें फिर ईडी पाथवे करना पड़ता है, क्योंकि ईडी पाथवे में इस एंजाइम की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। ठीक है, so there are several bacterias that use the ED pathway for metabolism of glucose and are unable to catalyse catabolize by glycolysis, क्योंकि वहां पर उनके पास फोस्फोफ्रक्टोकाइनेज नहीं होता है, इसलिए वो ईडी पाथवे को रन करते हैं। ठीक है, कुछ ऐसे भी हैं जिनके पास ऑप्शन होता है, वो कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं। जैसे देखिएगा, due to the low energy yield of ED pathway, क्योंकि हमने पढ़ा है ईडी पाथवे में जो है हमें केवल एक ही एटीपी मिलता है, ईडी पाथवे में हमें एक एटीपी मिलता है, लेकिन अगर बात की जाए ग्लाइकोलिसिस की, वहां पर हमें दो एटीपी मिलते हैं। तो ग्लाइकोलिसिस के कंपैरिजन में तो यहाँ एक एटीपी कम ही मिल रही है। सो इसलिए लिखा है कि due to the low energy yield of the ED pathway anaerobic bacteria seems to mainly use glycolysis. ऐसे बैक्टीरिया जो कि एनारोबिक हैं, जिनके पास ग्लाइकोलिसिस से अलग कोई साधन है नहीं एटीपी बनाने का, तो वे ग्लाइकोलिसिस ही करेंगे। मानो उनके पास दो ऑप्शन है कि या तो तुम ग्लाइकोलिसिस करो या तो तुम ईडी पाथवे रन करो, अगर तुम्हें एनर्जी चाहिए। उनके पास और कोई रिसोर्सेस नहीं है। जैसे अगर हम बात करें जो एरोबिक बैक्टीरिया होंगे वो क्या करेंगे, ईटीसी करेंगे और ईटीसी से जो एनएडीपी है उनसे भी एटीपी बन सकती है। लेकिन ये एनारोबिक बैक्टीरिया है तो वहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम है वो नहीं होता है, तो उनके पास एनर्जी बनाने के लिए या तो ग्लाइकोलिसिस है या तो ईडी पाथवे है। अब ग्लाइकोलिसिस में दो एटीपी बन रहे हैं और ईडी पाथवे में केवल एक ही एटीपी बन रहा है, तो ऐसे बैक्टीरिया जो कि एनारोबिक है वो मेनली ग्लाइकोलिसिस को ही यूज करते हैं अपनी एनर्जी बनाने के लिए। जबकि जो एरोबिक है या फिर फैकल्टेटिव एनारोबिक है वो more likely to have the ED pathway.
क्योंकि उनके पास और भी ज़्यादा मतलब और भी अलग साधन हैं ताकि वो एटीपी बना सके। This is thought to be due to the fact that aerobic और facultative anaerobic have other non glycolytic pathway for creating the ATP such as oxidative phosphorylation, जो कि ईटीएस के बाद में होता है। इसलिए कुछ बैक्टीरिया अपने एनर्जी सोर्स को देखते हुए भी कि कितनी एनर्जी बन रही है, इस पाथवे को चूज कर सकते हैं या एलिमिनेट कर सकते हैं। ठीक है, तो I hope ये चीज़ें समझ आ गई होंगी। अब हम देख लेते हैं ये पाथवे कैसे रन होता है, कौन-कौन से रिएक्शंस हैं। तो देखिए, सबसे पहले हमारे पास आया है ग्लूकोज, हमने लिया है ग्लूकोज एज अ सबस्ट्रेट। तो ग्लूकोज को हमने कन्वर्ट कर लिया ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में with the help of hexokinase, same जैसा हम ग्लाइकोलिसिस में करते हैं। यहाँ पर हमें एक एटीपी देनी पड़ेगी ग्लूकोज को ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में कन्वर्ट करने के लिए। इसके बाद ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट कन्वर्ट होता है सिक्स फॉस्फोग्लूकोनो लैक्टोन में, सेम जो हमने pentose phosphate pathway में पढ़ा था, कल ही हमने उसके बारे में पढ़ा है। तो हमने देखा था कि ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट को वहां कन्वर्ट किया गया था सिक्स फॉस्फो ग्लूकोनोलैक्टोन में, और यहाँ पर ऑक्सीडेशन होता है, एनएडीपी को कन्वर्ट किया जाता है एनएडीपीएच में, यानी ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट का ऑक्सीडेशन होता है और एनएडीपी का होता है रिडक्शन, जिससे वो कन्वर्ट हो जाता है एनएडीपीएच में। इसके बाद ये जो सिक्स फॉस्फोग्लूकोनोलैक्टोन है उसका हाइड्रोलिसिस होता है, उसे कन्वर्ट किया जाता है सिक्स फॉस्फोग्लूकोनेट में। अब सिक्स फॉस्फोग्लूकोनेट फिर कन्वर्ट किया जाता है के डी पी जी में, ठीक है। और फिर ये जो के डी पी जी है ये ब्रेकडाउन होता है पायरुवेट में और ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट में। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये वाला स्टेप यूनिक है, यह ये मिलता है pentose phosphate pathway में, ये मिलता है pentose phosphate pathway में, ये मिलता है ग्लाइकोलिसिस में। तो यहाँ तक तो चीज़ें सेम आ रही हैं, बट ये वाला स्टेप एक यूनिक है और ये वाला स्टेप जिसमें कि जो के डी पी जी है ये ब्रेकडाउन हुआ है, ये स्टेप जो है यूनिक है। बाकी यहाँ आप देखेंगे ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट बना है, उसके बाद सेम जो ग्लाइकोलिसिस वाला पाथवे वो रन होता है कि वहां पर वन थ्री बी पी जी बनेगा, फिर थ्री पी जी आएगा, फिर टू पी जी आएगा, फिर पेप आएगा, फिर पेप से पायरुवेट आएगा। ये सेम ग्लाइकोलिसिस वाले पाथवे हैं। तो सबसे पहला ग्लाइकोलिसिस और इसके बाद ग्लाइकोलिसिस, यहाँ पर pentose phosphate pathway, और ये दो यूनिक पाथवे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमने कन्वर्जन किया है ग्लूकोज का ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में with the help of hexokinase, ठीक है, with the help of hexokinase enzyme की हेल्प से हमने कन्वर्ट कर लिया है। इसके बाद conversion of glucose six phosphate into the six phosphogluconolactone with the help of glucose six phosphate dehydrogenase, ये आता है और यहीं पर बनता है N A D P H।
बना है और यहाँ हमने एटीपी दिया है। इसके बाद देखिए कन्वर्जन होता है सिक्स फोस्फोग्लुकोनोलैक्टोन का into the six phosphogluconic acid या फिर six phosphogluconate with the help of gluconolactone hydrolase. ये भी अगेन पेंटोज फॉस्फेट पाथ वाला, पाथवे वाला ही पार्ट है। फिर यहाँ पर ये जो बन गया है, हमने देखा था pentose phosphate pathway में ये जो सिक्स फोस्फोग्लुकोनेट है ये कन्वर्ट हुआ था राइबुलोज में, ठीक है, जो राइबुलोज हमने देखी थी पेंटोज शुगर, उसमें कन्वर्ट हुआ था। लेकिन यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर कन्वर्जन होगा सिक्स फोस्फोग्लुकोनिक एसिड का into two keto three deoxy six phosphogluconate में कन्वर्ट, कन्वर्जन होगा और उसको शॉर्ट में हम के डी पी जी भी बोलते हैं, के डी पी जी। जैसे देखो यहाँ सिक्स फोस्फोग्लुकोनेट कन्वर्ट हुआ है के डी पी जी में with the help of six phosphogluconate dehydratase, ठीक है। यहाँ पर क्या किया है, जो सिक्स फोस्फोग्लुकोनेट डीहाइड्राटेज है इसने सिक्स फोस्फोग्लुकोनिक एसिड को कन्वर्ट कर दिया के डी पी जी में। ये यूनिक स्टेप है, ठीक है। अब ये जो के डी पी जी है इसको ब्रेक किया जाएगा। ये सिक्स कार्बन कंपाउंड है, अब तक सारा सिक्स कार्बन ही आ रहा है यहाँ तक। अब इसको ब्रेक किया जाता है with the help of aldolase enzyme. तो यहाँ पर के D P G aldolase enzyme आता है और ये आकर के के डी पी जी को कन्वर्ट कर देता है दो कंपाउंड में, एक थ्री कार्बन कंपाउंड यानी पायरुवेट और दूसरा है three carbon compound glyceraldehyde three phosphate, ठीक है। तो यहाँ पर कन्वर्जन होता है के डी पी जी का into the pyruvate and glyceraldehyde three phosphate में, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ आया है। फिर उसके बाद ये सारा स्टेप तो सेम है जो कि हमने ग्लाइकोलिसिस में पढ़ा है। सो बेसिकली अगर एक बार यहाँ देखा जाए तो जो चीज़ें हमें मिली हैं उनको एक बार देख लेते हैं। हमने ग्लूकोज को दिया, हमें मिला है यहाँ एन ए डी पी, तो एक बार लिख लेते हैं जो नेट रिजल्ट हमें मिला है वन N A D P H मिला हमें सबसे पहले। इसके बाद देखिए हमें मिला N A D H, one N A D H, after that एक एटीपी मिली है, वन एटीपी, ओ, इसके बाद फिर एक एटीपी मिली है, फिर एक एटीपी मिली है और स्टार्टिंग में एक एटीपी हमने दिया भी था, तो यहाँ एक माइनस करेंगे तो ये हट जाएगा, ठीक है। और क्या मिला है, पायरुवेट मिला है, टू मोल ऑफ पायरुवेट मिले हैं, ठीक है। तो एक NADPH, एक NADH और 1 ATP, ये तीन चीज़ें और साथ में 2 मोल ऑफ पायरुवेट मिलते हैं of the glucose oxidation in ED pathway. So this is the ED pathway. हमने पढ़ लिया है कि ये क्या होता है, कहाँ होता है, क्यों होता है और कैसे होता है। तो मैं उम्मीद करती हूँ ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा, ये पाथवे आपको पसंद आया होगा और समझ भी आया होगा। तो अगर आया है तो आप बाकी वीडियोस, बाकी क्लासेस भी देख सकते हैं और वहाँ से मेटाबॉलिज्म को सीख सकते हैं कि कैसे होता है। तो आज की इस क्लास में दोस्तों इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में with the other topic. Till then bye bye, take care.